सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे ई श्रम कार्ड के फ़ायदे के बारे में, क्योंकि इस वक्त काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है ई श्रम कार्ड और ई श्रम कार्ड बन रहा है, लोग बनवा रहे हैं और उसके लिए भी दौड़ भाग भी काफ़ी कर रहे हैं। तो इसके फ़ायदे क्या हैं, आप क्यों बनवाएं? पहला सवाल है, हम ई श्रम कार्ड क्यों बनवाएं, हमें क्या ज़रूरत है, तो ये और किन लोगों को बनवाना है, ये भी एक सवाल उठता है। और ई कार्ड जो है आपका, जो ई श्रम कार्ड है आपका बनवाने का, वो हम क्यों बनवाएं और उसमें कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, ये भी एक आ, समझने वाली बात है। तो हम इन्हीं मुद्दों पर इसमें बात करेंगे। प्रारूप जो आपको दिख रहा है ई श्रम कार्ड का, भारत सरकार, और एक फ़ोटो लगी होगी, उसमें नाम, फादर्स नेम और जेंडर लिखा होगा और एक यूनिवर्सल अकाउंट नंबर यानी यू ए एन आपका जारी होगा। तो इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम बात करते हैं और ये श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की तरफ से होता है। कुछ इस तरीके का आपको ई श्रम कार्ड दिखेगा और इसमें आप देखिए कि यहाँ पर आपका नाम होगा इस जगह पर, और फिर उसके बाद नीचे पिता का नाम होगा और फिर वही चीज़ जो है, फिर उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ दिया होगा, फिर आपका लिंग लिखा होगा। तो यहाँ पर नेम, पिता, फादर्स नेम और जेंडर, ये सभी चीज़ें होंगी। और यहाँ पर आपको नीचे देख सकते हैं, ये ये आप देख रहे हैं, तो ये होता है यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, ये आपका होगा। और यहाँ जैसे आधार में आपके जो हैं बारह अंक होते हैं, उसी तरीके का यहाँ भी बारह अंक आपको मिलेंगे और इस जगह पर आपका फोटो लगा होता है। बिल्कुल कार्ड हूबहू आधार कार्ड की तरह ही यहाँ पर होता है। और हम बता दें आपको कि करीब जो है अड़तीस करोड़ असंगठित श्रमिकों का ई श्रम कार्ड पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना है, यानी अड़तीस करोड़ लोगों का ई श्रम कार्ड बनना है। अभी तक केवल तेरह करोड़ तेरह करोड़ चौंसठ लाख लोगों का ई श्रम कार्ड बना हुआ है। मेरे वीडियो रिकॉर्ड करने तक जो डाटा है वो तेरह करोड़ लोगों का बना है, मान लीजिए साढ़े तेरह करोड़, और अड़तीस करोड़ लोगों का बनना है। तो यहाँ जो श्रमिकों का है P B S V Y के तहत दो लाख दुर्घटना बीमा कवर मिलेगा और असंगठित कामगारों का सुरक्षा लाभ के तहत ये चीज़ें होनी है। अब अगर हम सीधे रजिस्ट्रेशन के लाभ की बात करें यहाँ पर कि आपको कौन से लाभ मिलने वाले हैं इस श्रम कार्ड को बनवाने के बाद, तो यहाँ लाभ आपको क्या मिल सकता है कि कुछ सरकारी, सरकार से उचित सुविधाओं का लाभ मिल सके, इसके लिए बनवाया जा रहा है। इस बीच कई लोगों के दिमाग में ये सवाल उठ रहा है कि इस कार्ड का क्या-क्या सुविधाएं मिल सकती हैं, यानी क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। हम आपको बताते हैं कि ई श्रमिक कार्ड को आपको क्या फ़ायदे दिला सकता है। तो आइए देखते हैं एक एक चीज़। पहला जो है, दो लाख रुपए तक का बीमा दुर्घटना, यानी कैजुअल्टी आपके साथ होती है तो दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा मिल सकता है। ये चीज़ हो गई। फिर आने वाले समय में सरकार की ओर से श्रमिकों के लिए लाई जाने वाली किसी भी सुविधा का सीधा लाभ मिल सकेगा। भविष्य में पेंशन की सुविधा मिल सकती है, जो है भविष्य में पेंशन की सुविधा मिल सकती है। जो ये सुविधा होगी कि आपको जो है भविष्य में ऐसी कोई सुविधा मिल जाए। महंगे इलाज में आर्थिक सहायता मिल सकती है। मातृत्व लाभ के तहत अगर कोई गर्भवती महिला कर्मचारी काम करने में असमर्थ है तो उसका और उसके बच्चे को भरण पोषण और रख रखाव के लिए पूरी व्यवस्था का लाभ मिलेगा। ये तो पांचवा पॉइंट है। घर बनाने के लिए धनराशि आपको मिल सकती है। बच्चों की पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद मिल सकती है। कौशल उन्नयन के लिए वित्तीय सहायता मिल सकती है। तो ये आठ प्रकार के आपके लाभ हैं जो लगभग मिल सकते हैं। कंफर्मेशन इसका नहीं किया जा सकता है, ऑथेंटिकेशन इसका नहीं दिया जा सकता, लेकिन इसके चांसेस आपको होंगे इन आठ लाभों के जो आपके सामने यहाँ स्क्रीन पर दिख रहे हैं कि जो ये आठ लाभ हैं ये आप पा सकते हैं। तो ये आठ लाभ हो गए। अब बात कर लेते हैं इन आठ लाभों में जब दुर्घटना बीमा है तो कैजुअल्टी होगी, एक्सीडेंट कहीं हुआ आपका, तो आप जो है इसका लाभ पाएंगे दो लाख। और उसके बाद श्रमिकों को सुविधाएं जो सीधे लाभ मिलेगा वो हो सकता है। भविष्य में हो सकता है कोई पेंशन जो है मिले तो इसी के थ्रू मिलने लगे, क्योंकि ये परमानेंट यूनिवर्सल अकाउंट है, यू ए एन है, तो यूनिवर्सल अकाउंट नंबर कहा जा रहा है, जैसे पैन नंबर होता है, परमानेंट अकाउंट नंबर, इसी तरीके से ये है, तो आधार है एक, तो यूनिक आइडेंटिटी कार्ड आपका हो जाता है वो। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी चीज़ें हैं। पात्रता कौन करवा सकता है? बस केवल वो भारतीय नागरिक हो और 18 से उनसठ वर्ष की आयु का हो, 18 से उनसठ वर्ष की आयु का हो और वो भारतीय हो। यही दो चीज़ें इसकी ज़रूरत है कि वो श्रमिक कार्ड बनवा सकता है। अब बात करते हैं आपको डॉक्यूमेंट कौन-कौन से देने होंगे। ई श्रमिक कार्ड रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स, तो ई श्रम कार्ड रजिस्ट्रेशन आवश्यक दस्तावेज आपके पास आधार हो, पैन हो, पासपोर्ट साइज का फोटो हो, मोबाइल नंबर हो और बैंक खाता विवरण हो। इतनी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। पांच चीज़ें आपके पास हों तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और खुद ही बना सकते हैं, कहीं आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं। आप इसकी वेबसाइट पर जाइए और वहाँ से रजिस्ट्रेशन करिए। तीन चार स्टेप में ये फॉर्म है, उस फॉर्म को आप फिलअप कर दीजिए। फिलअप करने के बाद अपने आप जो है आप जो फ़ोटो लगाएंगे वो फ़ोटो आधार से अपने आप अपडेट हो जाता है। ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, उसी आधार से आपका जनरेट हो जाएगा, वही आपका फ़ोटो उस पर नज़र आने लगेगा। तो यानी जो आधार में डाटा है वही आप वहाँ डालेंगे, अपने आप सारी चीज़ें उसी से हो जाएंगी। बस आपको अकाउंट नंबर आपको फिलअप करना है और आपके मोबाइल नंबर से जो रजिस्टर्ड है आधार से उसी पर ये जाएगा। तो इस प्रकार आप उसे आसानी से भर पाएंगे। तो उम्मीद हम ये कर रहे हैं कि आप आसानी से चीज़ों को कर पाएंगे और आसानी से चीज़ों को समझ भी गए होंगे आप। फाइनली आप सभी लोग जानते हैं कि बिल्कुल जब बनेगा तो जब आधार से, क्योंकि ये लिंक हो जाता है, आधार के डाटाबेस जो है इसी से कनेक्ट हो जाता है, तो यहाँ पर जो फ़ोटो है वो जो आधार से है वही यहाँ पर आपकी अपडेट हो जाएगी। आप चेंज करना चाहें तो चेंज भी हो जाएगा और बाकी आपको एक यूनिवर्सल अकाउंट नंबर यहाँ पर मिल जाएगा, जिससे आपका एक ये कार्ड नुमा, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड है, उसी तरीके से ये कार्ड आपका जनरेट हो जाएगा। उसे आप प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख सकते हैं या किसी साइबर कैफ़े जाकर, कंप्यूटर वाले के पास जाकर उसे उसी मोटे पेपर पर उसे प्रिंट करा सकते हैं और बिल्कुल हूबहू पैन कार्ड और आधार कार्ड की तरह लेमिनेट करा के अपने पास इसे रख सकते हैं। तो ये ministry of labour and employment यानी श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की तरफ से ये है। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।